सो हलो वल्कम कईस वागत है आपका आज की इस नई वीडियो में और आज में लेकर आ चुका हूँ अनबॉक्सिंग प्रेस्टीज डीलक्स एलफा शेनले स्टील कुकर की फाइव लिटर की जो के हमारा जो मैं एमाजॉन से मंगवाया था और मैं इसका रिव्यू करूँगा क इसके वे से आपको पता चल पा है कि यह कुकर आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए एक ओनेस्ट रिव्यू यहां पर आपको देखने को मिलने वाला है तो इसकी मैं फटा फट से कर लेता हूँ अन्बॉक्सिंग उसके बाद मैं इसकी सारी चीज़े आपको कि आप देख पा रहे हैं और इसको मैं रखता हूँ फटा फट साइड और कंटिन्यू करते हैं अपनी अन्बॉक्सिंग वगरा सो यहां पर मैं इसकी टेप कार लेता हूँ वटफट इसको मैं फटा फटा पट कर देता हूँ और यह हमारा लगबग ओपन हो चुका और सब आपसे पहले हमारा आरहा है यूजर मैनुल जासा कि आप देख पा रहे हैं तो पढ़ सकते हैं इसको मैं खोल गए एक बार दिखा देता हूं आपको यूजर मैनुल वगएरा और इसी में यह में विशल देखने को मिल जाएगी हमारे कुकर की तो यह आप देख पार हों काफ काफी चमकदार है आपको पता होगा स्टेनले स्टील के फीचर वगएरा सो इस पर ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा तो काफी अच्छी तरीके से यहां पर इसकी डूरेबिल्टी और स्टेबिलिटी दिखी रिए काफी अच्छा मेटीरियल है स्टेनले स्टील और काफी बढ़िया यहां पर देख सकते हैं काफी यह पांच लेटर का मेरा कूकर है आपको भी मैं रेकमेंड करूंगा अगर आप पांच लेटर गल हो तो बढ़िया अगर आपकी थोड़ी ज्यादा मतलब मिड रेंज फैमिली है मतलब पांच बंदे के आरांड है बंद करना होता है तो वह चीज़े नहीं पती होती है बहुत से लोगों को मैं एक बार आपको बताऊंगा अभी यहां पर पहले इसको यहां पर ऐसे प्लेस कर देना और यहां पर एक एरो सो होगा आपके डखकन पे और आपके हैंडल पे अगर आपको खोलना है तो बराब यहां पर ISI का लोगो देखने को मिल जाता है ISI का ट्रेडमार्क और उसके साथ के साथ हमें यहां पर मिल जाता है सेफ्टी वॉल्ड जो कि आप चेंज भी कर सकते हो अगर आपके खराब हो जाता है इन फ्यूचर तो यह एक बहुत ही बढ़ी बढ़ी चीज है और यह हमार इस तीम बाहर निकल जागा तो यह इंडिकेटर अपना वापसी नीचे की तरफ सले जागा ऐसे तो यहां पर मैं इसको प्रैक्टिकली करके यहां पर दिखा देता हूँ यह हमने यहां पर अपना जो भी खाना और आपको बनाना हो तो आप इसके तर डाल सकते है और यहां कुकर आम कुकर समाता है कि जब भी वह सीटी मारती है तो जो भी हमारा वह होता है कुकर का इस पील हो जाता है नीचे गिर जाता है गैस तक में गिर जाता है और जिसके वैसे क्लेनिंग में बहुत जादा दिक्कत आती इस चीज का एक्सविरेंस आपको बहुत अच्छी त काफी रिलाइबल है और काफी लंबे समय तक चलने वाला आपका बिना ज्यादा दिक्कत प्रिशानी दिये वह और इजी तू यूज है और अगर आपको इसको खरीजना है तो मैं इसका बेस्ट बाइ लिंक जो आपके लिए हो सकता उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में अट